नमस्ते साथियों, iBoyz Clothing में आपका स्वागत है। मैं अल्फ़ा एंटरप्राइज उल्हासनगर से आपका दोस्त, आपका business पार्टनर, आपका शुभचिंतक और आपसे बहुत अच्छा business करने के लिए आपका शुभचिंतक Naresh Udasi. काफ़ी समय बाद मैं आपसे बातें कर रहा हूँ क्योंकि कुछ काम के सिलसिले में आपसे समय नहीं मिल पाया कि हम आपसे कोऑर्डिनेशन कर पाएँ। उसके लिए मैं आपसे तहे दिल का सॉरी बोलता हूँ आपको। और साथियों, जैसे भी कॉलेजेस पूरे हो गए, एग्ज़ाम पूरे हो गए, तो काफ़ी न्यू जनरेशन आती है business करने के लिए। कुछ मेडिकल में जाते हैं, कुछ इंजीनियरिंग में जाते हैं, कुछ अलग-अलग प्रोफेशंस में जाते हैं और काफ़ी लोग business भी चालू करते हैं। इसमें मैं काफ़ी ऐसे फ़ोन आते हैं कि हम गारमेंट का business करना चाहते हैं या हमें एडवाइस कीजिए। मैंने एक दो साल पहले इस टॉपिक पे कुछ बातें आपसे की थी, लेकिन समय के साथ कुछ डेवलपमेंट होती है, जिसके लिए मैंने सोचा कि एक बार आपसे थोड़ी बातें कर लें। साथियों, रेडीमेड गारमेंट का business बहुत अच्छा business है और वो कभी भी बंद होने वाला नहीं है, क्योंकि रोटी कपड़ा मकान में कपड़ा जो है वो सेकेंडरी है और हमेशा वो आता ही है। और आज की जो जनरेशन है वो नए कपड़े, वैरायटी, ट्रेंड के पीछे बहुत भागती है। हमारी जनरेशन भी जाती थी, लेकिन आज फैशन इतना अच्छा हो गया है कि उनको हमेशा कुछ नया चाहिए। ये एक अपॉर्चुनिटी है जिसमें न्यू जनरेशन को हम अच्छी वैरायटी दें, अच्छी क्वालिटी दें और राइट प्राइस पे दें, क्योंकि न्यू जनरेशन जो है उसकी एक पॉकेट मनी फिक्स रहती है और उनके जो बच्चे रहते हैं, जो मिडिल मतलब जैसे 20-25 की रेंज में जो शादी करते हैं, तो उनके जो बच्चे रहते हैं उनको हम न्यू वैरायटी दें, लेकिन बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में बहुत अच्छी क्वालिटी दें। इन चीज़ों में काफ़ी चीज़ें ऐसी आती हैं जिसकी हमें प्रॉपर प्लानिंग करनी चाहिए और प्रॉपर एक पॉलिसी बनानी चाहिए और उसको इम्प्लीमेंट करने से पहले हम उसको पेपर पे लिख लें, उसको कंटिन्यू देख के उसमें से जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं निकालें और अच्छी पॉइंट्स उसमें ऐड करें, तो हमारे सक्सेस रेशो बहुत बढ़ जाता है और उनको हम ट्रायल एरर करके और आगे बढ़ेंगे तो बहुत अच्छा हो जाता है। साथियों, ये जो अब मैं आपको कुछ चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, मैं 1986 अक्टूबर से इस business में हूँ, जो मैंने एक लॉन्ग टर्म एक्सपीरियंस में काफ़ी दुकानों को खुलते भी देखा और बंद होते भी देखा है, काफ़ी को टॉप पे पहुँचते देखा है और काफ़ी लोगों को हमने कर्ज़ों में डूब के दुकान बंद करते हुए देखा है। तो मैं अपने जो एक्सपीरियंस है उसका पूरा निचोड़ आपके सामने रखना चाहता हूँ। आप चाहिए तो एक एक में हम टॉपिक वाइज बात करेंगे, कहीं पे आप नोट करते जाइए, उन चीज़ों को अपने एक्सपीरियंस के साथ मैच कीजिए, मिक्स कीजिए और उनको मिला के आप खुद की एक पॉलिसी बना सकते हैं। आज सबसे पहले अगर हम एक garment shop चालू करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें बात करनी चाहिए BUDGET की।
BUDGET कई बार क्या होता है, काफ़ी लोग किसी भी एरिया में दुकान ले लेते हैं 15 20 25 लाख का, उसके ऊपर 10 लाख रुपए जो है उसमें इंटीरियर करवा लेते हैं। तो ये हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर यानी इसको कैपेक्स बोलते हैं। आपने क्या किया, पूरा पैसा जो है कैपेक्स में ब्लॉक कर दिया। अब आपके लिए जो ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर है, यानी रॉ मटेरियल लेने के लिए, स्टाफ को पेमेंट देने के लिए, एमएसईबी या लाइट के बिल और उसके बाद एसी के बिल वगैरह देने के लिए, छोटी मोटी रिपेयरिंग के लिए, फिर वो पैसा बहुत कम बचता है। तो हमारा ये सोचना है जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जिसको हम कैपेक्स बोलते हैं, वो उसको थोड़ा कंट्रोल करें और हमारे जो day to day operational expenditure हैं, जिसमें हमारा कैपिटल ये माल आ जाता है और दूसरी चीज़ें आ जाती है, उसमें थोड़ा ज़्यादा रखें और थोड़ा कैपिटल हम अपने हाथ में रखें कि कभी-कभी वैरायटी कम हो जाए या काम स्लो चल रहा है तो न्यू कैपिटल न्यू आइटम उसमें ऐड कर सकते हैं। तो कभी ऐसी कुछ वैरायटी आ गई जो न्यू मूवी पे आ गई या न्यू फैशन पे आ गई, तो वो अचानक हमारे business को एक बूस्ट देती है और वो जो बूस्ट है उसमें हमारे पुराने आइटम भी निकलते हैं, नए आइटम भी निकालते हैं और कस्टमर का जो फुटफॉल है वो हमारे दुकान की तरफ आता है। ये जो माउथ पब्लिसिटी है हमें और कस्टमर्स लेके देती है और सेटिस्फिकेशन के लिए आज देखिए तो वैरायटी बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो हमें जो है ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर ज़्यादा रखना चाहिए। आपके कैपिटल का आप 40 टू 50 परसेंट SHOP पे खर्चा कीजिए, लगभग 60 टू 70 परसेंट मटेरियल और दूसरी चीज़ों के लिए रखिए। ये हो गई BUDGET की बात। अब हम आते हैं SURVEY पे। SURVEY में हम सबसे पहले एरिया SURVEY करते हैं, उसके बाद मार्केट SURVEY करते हैं। एरिया SURVEY में क्या होता है कि हम उस कौन सी एरिया में हमें SHOP डालना है। अब जो सिटी में है हो सकता है वो 15 किलोमीटर का रेडियस है या 30 किलोमीटर का रेडियस है या 50 किलोमीटर का रेडियस है। तो सबसे पहले तो आपको अपनी एरिया देखनी है कि कहाँ पर गारमेंट का business सबसे ज़्यादा चलने लायक है या ऐसी कोई एरिया है जहाँ गारमेंट वाले ज़्यादा हैं। हर एरिया में क्या होता है कि कहीं गोल्ड वाले ज़्यादा रहते हैं, कहीं फर्नीचर वाले ज़्यादा रहते हैं, कहीं गारमेंट इंडस्ट्री ज़्यादा रहती है। गारमेंट की एरिया में गारमेंट का SHOP खोलने से हमारी सेल बढ़ना निश्चित है, क्योंकि कस्टमर वहाँ आएगा ही। ये चीज़ आप नोट कीजिए। सेकंड जो हमारी पॉइंट है, हमने पहले एरिया सिलेक्ट कर ली, अब हमें सिलेक्ट करना है मार्केट। मार्केट ज़्यादातर ऐसे हो जो ना ज़्यादा दूसरे तीसरे माले पे हो, और अगर मार्केट पूरा रिटेल का है, उसमें फ्लोर्स भी हैं, तो ये ध्यान रखिए कि उसमें कम से कम लिफ्ट रहनी चाहिए। कभी एजेड कोई लेडी आती है, कभी कोई ऐसा जेंट्स या लेडी आती है जो प्रेग्नेंट है या बच्चे हैं, तो उनको काफ़ी तकलीफ़ें होती हैं। और अगर ग्राउंड पे SHOP है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ऊपर भी है तो वो वहाँ पर कस्टमर का आना होना होना चाहिए। आपने चौथे माले पे ले लिया, पाँचवें माले पे ले लिया, 10 SHOP हैं जिसमें से 6 बंद हैं, तो वो 4 SHOP पे कस्टमर आएगा नहीं, नीचे ही उसका पेट भर जाएगा, उसकी परचेस पूरी हो जाएगी।
तो सबसे पहले शॉप हमें भले 2000 3000 रेंट ज़्यादा पड़े, लेकिन ऐसी एरिया में लेना चाहिए जहाँ पर कस्टमर का फुटफॉल हो, कस्टमर वहाँ आता हो और वहाँ पर सेल हो। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए। ओके। अब थर्ड हमारी पॉइंट आती है कि शॉप का इंटीरियर हम कैसे करवाएँ। साथियों, इंटीरियर करवाने के टाइम पे आप ये चीज़ें ध्यान रखिए कि जो पैक माल है, जो पैक बॉक्सेस हैं या जो पीपी बैग्स हैं, वो ऐसे एक जगह रखें जहाँ पर ब्रांड्स क्लियर दिखाई दें। कई ऐसे ब्रांड्स रहते हैं जो कस्टमर आके खुद माँगता है, वो ब्रांड चाहे कलकत्ता का हो, चाहे मुंबई का हो या दिल्ली का हो या उल्हासनगर का हो। कई बार ऐसे चीज़ें होती हैं जिसको हम प्रॉपर डिस्प्ले करते हैं तो कस्टमर उसको देख के अंदर आ जाता है और उसको देखने के साथ वो एक पीस छोड़ के दस पीस और भी लेके जाता है। तो हमें कस्टमर को ऐसे कुछ कैची ट्रेंड दिखाना है, कैची कुछ रखना है कि कस्टमर अंदर आए, आइटम देखना चालू करे और उसके साथ चार चीज़ें और भी आप उसके साथ उसको दे सकते हैं। तो उसमें क्या होता है, कस्टमर एक बार अंदर आ गया, बाकी आपके सेल्समैन के ऊपर है कि कस्टमर को कितना इंटरेस्ट देता है, कितनी उसकी साइकोलॉजी समझता है। अगर हम कस्टमर की साइकोलॉजी समझ के उसको प्रोडक्ट दिखाते हैं, भाई इसको ये कलर पसंद नहीं आ रहा है, इसको ये कलर ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो उस कलर की हम ज़्यादा दिखाएँ, ये पैटर्न पसंद नहीं आ रहा है, इस प्रकार के पैटर्न वो ज़्यादा पसंद कर रहा है, तो उसका टाइम वेस्ट न करते हुए उसके वो चीज़ें दिखाएँ, आपका भी समय न जाए, उसका भी समय न जाए। क्योंकि कस्टमर जब आता है तो काफ़ी कम समय में वो अच्छे से अच्छी चीज़ लेना चाहता है। वो चीज़ हमें उनकी साइकोलॉजी समझ के अगर सेल्समैन उनको फॉलोअप देता है तो कस्टमर समझ जाता है कि इनको मेरी टेस्ट और मेरी मूड पसंद है, तो हमें ये चीज़ हमें ध्यान देनी चाहिए। उसके बाद साथियों, हम जो एक पॉइंट मेन आपसे कहना चाहते हैं कि सेल्समैन, आपके वहाँ जो सेल्स पर्सन है या सेल्स लेडी है, तो वो कभी भी ऐसा होना चाहिए जो उस एरिया में कहीं ना कहीं काम कर चुका हो, जिसको वो उस एरिया की कम्युनिटी, उसकी टेस्ट, उसकी कलरिंग और उसकी साइजिंग। कई बार क्या होता है कि किसी किसी एरिया में कुछ बड़ी साइज़ें ज़्यादा चलती हैं, कुछ आदमी या कुछ ऐसे हेल्दी साइजें ज़्यादा चलती है, किसी एरिया में मीडियम साइजें ज़्यादा चलती हैं। कहीं कहीं किसी एरिया में कुछ कलर्स जैसे चलते हैं, जैसे किसी का एरिया में गोल्ड कलर ज़्यादा चलता है, किसी एरिया में ग्रीन कलर ज़्यादा चलता है। तो उस सेल्स पर्सन को उस एरिया की पूरी टेस्ट मालूम हो, तो उससे क्या होता है कि हमारी जो एक डेड स्टॉक होने की जो परसेंटेज है काफ़ी कम हो जाती है। और इंस्टीड ऑफ हम काफ़ी जगहों पे इन्वेस्टमेंट करने से और माल मंगाने से ऐसी चीज़ें मंगाती हैं जो उस एरिया में हमें डिमांड देती हैं, तो उससे क्या होता है कि हमारा कम इन्वेस्टमेंट में काफ़ी अच्छा business होता है। तो बाकी जो हमारा पैसा बचता है वो साइड में रख के हम आगे चल के और उसमें आइटम्स मंगा सकते हैं और और चीज़ें एडिशन कर सकते हैं। इसके बाद आता है साथियों PRICE CALCULATION।
कई चीज़ें ऐसी होती है जो रेगुलर चलती हैं, जैसे अंडरगारमेंट, जैसे आप समझिए टी शर्ट्स, जैसे बुरकास या कॉमनली यूज्ड होने वाली जीन्स। उन चीज़ों में क्या होता है कि हमें प्रॉफिट रेशो बहुत कम रखना चाहिए, क्योंकि कस्टमर सबसे पहले उन चीज़ों के दाम पूछता है जो वो डेली यूज़ करता है। अब हमारे पास कोई बच्चा आता है, हम उसको कोई जीन्स दिखाते हैं, तो हमें स्टार्टिंग प्राइस ही ऐसी बतानी कि उनको लगे कि इस शॉप की प्राइस जो है वो काफ़ी कम है। बाद में अगर आप उसको कितना फैंसी पीस बताएं, उसकी प्राइस उनको अच्छी बताएं, तो उनको ये इंप्रेशन आ जाता है कि इसकी बेसिक प्राइस अच्छी है, रीजनेबल है, तो आगे की प्राइसेस भी कम होगी। आप काफ़ी बार देखेंगे हम किसी होटल में जाते हैं तो पहले दाल और मेदू वड़ा और बटाटे वड़े के प्राइसेस देखते हैं, बाद में पनीर की डिश कितनी भी महंगी हो वो हमें समझ में आ जाती है। वो लोग उसमें क्या करते हैं, उसमें प्राइस कम रखते हैं, क्योंकि सबसे पहले हम वही देखते हैं, चाहे भले हम कोई भी डिश मंगाएं। ये एक हमारी साइकोलॉजी है, आपकी भी होगी। तो हमें छोटी-छोटी चीज़ों की और डेली यूज़ वाली चीज़ों की प्राइसेस बहुत लिमिटेड रखनी चाहिए। उसके बाद आगे चल के पीस जितना फैंसी होता है तो कस्टमर खुशी-खुशी आपको प्राइस देगा, वो चीट भी नहीं होगा और आपको दो पैसे अच्छे बचेंगे भी। हम एवरेज एक 40% का प्रॉफिट रख के या 35% का प्रॉफिट रख के कस्टमर को एक 5 टू 10% का डिस्काउंट देते भी हैं, तो भी हमें थर्टी परसेंट या 35% का हमें प्रॉफिट होता है, जो रेडीमेड गारमेंट में एक बहुत ही हैंडसम प्रॉफिट माना जाता है अगर आपकी सेल अच्छी है तो। तो हमें बहुत ही लिमिटेड प्रॉफिट पे काम करना है। हमें प्रॉफिट्स अपने हमारे खर्चे माइनस करके क्या बचता है, एक कैलकुलेशन हमें लगानी पड़ती है। उन चीज़ों में क्या होता है कि जैसे एक साइज़ ब्रेक हो जाता है। अब काफ़ी हमें ऐसे पूछते हैं कि हम अगर हम आपसे वन टू टेन लेके जाते हैं तो 10 नंबर के पीस की क्या प्राइस रखें, या 1 नंबर के पीस की क्या प्राइस रखें, या पूरे का फ्लैट रखें। मेरी सजेशन ये है कि कभी फ्लैट प्राइस नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि अगर आप हमारे से कोई पीस 500 में लेके जाते हैं, आपने मान लीजिए उसकी प्राइस 650 या 600 रखी, अब एक नंबर का पीस आप 650 में बेचेंगे, बिकेगा नहीं। 10 नंबर का पीस 650 में रखेंगे तो फटाफट बिक जाएगा। तो एंड ऑफ द डे क्या होगा कि आपके पास छोटी छोटी साइजेस बच जाएगी जिसकी सेल नहीं होगी। और प्रैक्टिकली अगर हम सोचें तो एक नंबर पीस में जो फैब्रिक कंजम्पशन हुआ है वो काफ़ी कम है और 10 नंबर के पीस में फैब्रिक कंजम्पशन बहुत ज़्यादा हुआ है। तो मैं ऐसा सोचता हूँ कि अगर हम एक 650 या 600 की प्राइसिंग पकड़ते हैं तो हम एक 50 टू 60 रुपीज़ यहाँ कम करते जाना चाहिए और 50 टू 60 रुपीज़ वहाँ ज़्यादा करते रहना चाहिए। मान लीजिए हमने 1 टू 10 लिया और हम 5 नंबर या 6 नंबर का हम 650 प्राइस रखते हैं, तो यहाँ 50 50 50 माइनस करेंगे, वहाँ 50 50 प्लस करते जाएंगे।
आप देखेंगे कि आपका कॉस्टिंग सेम हो जाता है, आपका सेलिंग प्राइस सेम हो जाता है, लेकिन कस्टमर को साइज़ वाइज जब उसको भाव मिलता है, साइज़ वाइज जब उसको कॉस्ट पड़ती है, तो उसको काफ़ी अच्छा लगता है। और आपका भी अगर काफ़ी छोटी साइज़ बच गई तो भी आपको टेंशन नहीं, क्योंकि उसकी प्राइसिंग आपने ऐसी की थी कि छोटी की कॉस्ट छोटी ही रह गई। तो मैं ऐसा समझता हूँ और मेरा ये एक्सपीरियंस है कि ये एक प्रॉपर प्राइसिंग पॉलिसी है। साथियों, बात आती है STOCK MANAGEMENT की। गारमेंट इंडस्ट्री में सबसे मेन चीज़ ये है STOCK MANAGEMENT. आज कोई भी रिटेलर या इवन हम एज अ होलसेलर या एज अ मैन्युफैक्चरर, हम काफ़ी फैब्रिक लेके आते हैं, काफ़ी गारमेंट बनाते हैं, या आप भी जो रिटेलर एज अ रिटेलर जो माल मंगाते हैं उसमें काफ़ी चीज़ें स्पीड में चलती हैं, काफ़ी चीज़ें थोड़ी स्लो चलती हैं। भाई कई बार क्या है, आपने जो गर्मियों के लिए माल मंगाया वो थोड़ा उसमें रुक गया। तो STOCK MANAGEMENT बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। जो चीज़ें हमारे पास थोड़ी स्लो चल रही हैं उसको समय के साथ उसकी पन्नियाँ चेंज करें, उसकी प्राइसिंग थोड़ी रीसेट करें, जैसे आपका थोड़ा कम भाव में निकल जाए, और स्टॉक को प्रॉपरली मेंटेन करें। क्योंकि गारमेंट इंडस्ट्री में स्टॉक पुराना होना, स्टॉक डेड होना, स्टॉक मैला होना, तो उनमें ऐसी कुछ पॉलिसी बनाएँ कि न्यू एडिशन करके पुराने स्टॉक को ज़्यादा पुश करें। एक स्टॉक डेड होना ये गारमेंट इंडस्ट्री की सबसे बड़ी बीमारी है। तो अगर आप इस चीज़ का सॉल्यूशन ढूंढ लेते हैं तो आपको सक्सेस होने से कोई भी नहीं रोक सकता। मैं समझता हूँ अब हमें आना चाहिए परचेस पे। परचेज में आप किसी भी सिटी में निकलते हैं, आज हर सिटी की टेस्ट अलग है। अगर आप जबलपुर के एरिया से माल लेते हैं तो वहाँ चिकन का ज़्यादा माल बनता है, लखनऊ में जाते हैं तो वहाँ कुर्ता पैजामा ज़्यादा बनता है, कलकत्ता जाते हैं तो होजरी के लिए वो ज़्यादा फेमस है, मुंबई आते हैं तो फैंसी माल के लिए, उल्हासनगर आते हैं तो मीडियम माल के लिए। तो सबसे पहले आप अपनी मेनू बनाइए, एक BUDGET बनाइए कि मुझे उल्हासनगर से इतना माल लेना है, उसमें मेंस का इतना लेना है, बॉयज़ का इतना लेना है, गर्ल्स का इतना लेना है, वुमेन का इतना लेना है। उसमें अलग-अलग कीजिए कि कुर्ता पैजामा कितना लेना है, पैंट शर्ट कितना लेना है, पार्टी वेयर कितना लेना है। तो आपकी एक BUDGET फिक्स हो जाती है और उस BUDGET में आप कोई भी चीज़ ना ज़्यादा खरीदेंगे ना कम खरीदेंगे। जब आपका दुकान बन के तैयार होता है उसमें सब चीज़ें सेट हो जाती हैं, तो आपको लगता है कि एक परफेक्ट बुफे बन गया है जिसमें कस्टमर की हर नीड आप पूरी कर सकते हैं। ये जो काम करने का तरीका है ना, उसमें आपको कोई भी हरा नहीं सकता है, इवन आपका कॉम्पिटिटर, इवन आपका बाजू वाला, या कोई आपसे कम रेट में भी देगा तो भी वो नहीं हरा सकता है, क्योंकि आपकी पॉलिसी परफेक्ट है। कहते हैं ज़िंदगी में कोई भी चीज़ गोल गोल होने से गोल मेंटेन करें तो ज़्यादा अच्छा है। तो आप एक गोल बनाइए कि मुझे इतनी सेल करनी है, ये मेरी BUDGET है, उससे ओवर ट्रेडिंग नहीं कीजिए और हाथ में कुछ कैश बैलेंस रखिए सुख दुख के हिसाब से। अब परचेज जब आप निकलते हैं तो किसी पे भी विश्वास नहीं कीजिए, ना यूट्यूब पे ना एजेंट पे। सामने जाके फैब्रिक फील कीजिए, वैरायटी फील कीजिए, उसकी फिटिंग फिनिशिंग फील कीजिए। अगर आपको लगता है कि बंदा जेन्युइन है, कोई छोटी मोटी रिपेयर आएगी तो मुझे वो चेंज करके देगा, वैरायटी में प्रॉपर गाइड करेगा।
हम एज अ जेन्युइन यूट्यूबर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि काफ़ी पार्टियाँ हमारे पास आती हैं, हमें अपने एरिया के टेस्ट पूछती हैं तो हम उनको प्रॉपर गाइड करते हैं। मैं, मेरा बेटा मोहित और हमारी जो सेल्स टीम है। तो अब ऐसे के पास जाइए जो आपकी एरिया के लिए आपको प्रॉपर गाइड कर सके और आपको टेस्ट बता सके कौन सी वहाँ चलती है और वहाँ के कस्टमर हमारे से क्या लेते हैं, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल तो बढ़ेगा ही। साथियों, अब आते हैं SALES TECHNIQUE पे। SALES TECHNIQUE आप अपनी एरिया में देखिए कि क्या ऑफर्स दे रहे हैं, क्या प्रमोशंस दे रहे हैं। काफ़ी रिटेलर बोलते हैं भाई साल में अगर आपने 12 गारमेंट लिए तो 2 गारमेंट फ्री देंगे, या आपने इतना लिया तो आपको एक बैग देंगे, या आपने इतना लिया तो हम आपको एक्स्ट्रा कुछ डिस्काउंट ऑफर करेंगे। वो आप अपने घर पे अच्छे हिसाब से, अपनी एरिया के हिसाब से और आपके प्रॉफिट जो है उसके हिसाब से बनाइए। दूसरों को देख के कम प्रॉफिट में आप माल नहीं बेचिए, क्योंकि आप उसमें बहुत लॉस में और उधार के डेट्स में चले जाएंगे। तो SALES TECHNIQUES आप बनाइए, कस्टमर की मूड समझिए, कस्टमर की साइकोलॉजी समझिए, उसके हिसाब से उनको माल दीजिए। यकीन मानिए कस्टमर हमेशा आपके पास ही आएगा और आपसे ही जुड़ा रहेगा। उसके बाद इन चीज़ों को ध्यान दे के एक प्रॉपर प्लानिंग बनाइए। पहले तो 15 दिन महीना प्लानिंग बना के, एरिया SURVEY करके, मार्केट SURVEY करके, और उसके बाद फंड्स अरेंज कीजिए। फंड्स ऐसे हों जो आपको ज़्यादा परेशान न करें और 2-3 महीना 4 महीना जो आपको pro-, business सेट करने में लगते हैं तो इमीडिएट आपका रेंट या इंटरेस्ट ऐसा ना बढ़ जाए कि आपका पूरा कैपिटल ही खा जाए। ये चीज़ें साथियों बहुत ध्यान वाली हैं, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस आपके सामने रखा है। अब आगे आपको आपकी क्या चॉइस है, क्या पसंद है, या आप कौन सा आगे वीडियो देखना चाहते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। और एक बार फिर मैं आता हूँ iBoyz पे। iBoyz वो तो मेरा प्रोफेशन है, मेरा business है, मेरे खून में है। तो हम लोग काफ़ी अच्छी वैरायटी बनाते हैं बॉयज़ एथनिक वेयर में, आप सब देख सकते हैं। और एक गुड न्यूज़ ये है कि हमने मेंस का काम भी चालू किया है। मेंस में कुर्ता पैजामा, मेंस में इंडो 3 पीस, मेंस में अब शेरवानी भी चालू करने वाले हैं। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि एक बार हमारे SHOP पे आइए, हमारी वैरायटी देखिए और हमारी वैरायटी देखने के बाद आप जज कीजिए और SURVEY कीजिए, बाद में हमसे लीजिए। आ, आपसे एक अच्छा business करने में मेरा इंटरेस्ट है, तो प्लीज़ आइए, प्लीज़ वेलकम। हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, वेलकम, जय हिंद, नमस्ते।
प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।